सब्सक्राइब कर लीजिए Rv channel को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स वीवो और रेडमी की तरफ से। वीवो का Y20 जो भी हाल ही में लॉन्च हुआ है 13,000 का, दूसरी तरफ है रेडमी का Note 9 Pro जो पहले लॉन्च हुआ था 14,000 का। तो दोनों में सिर्फ 1,000 का ही फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या क्या कमियां हैं, क्या क्या अच्छाइयाँ हैं और आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं अगर आप खर्च करते हैं 14,000 तो रेडमी के Note 9 Pro के साथ क्या क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल। इसके बाद दिया गया है ये नॉर्मल क्वालिटी में कवर। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर जिसका रिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल। इसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। बाकी दोस्तों अच्छी चीज़ ये है इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है। इसके बाद आपको आखिर में रखा हुआ मिल जाता है ये वाइट कलर में चार्जर जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अब इस मोबाइल में आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है और एक 18 वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो चार्जर इसके साथ आपको काफ़ी अच्छा दिया गया है। अब ये सारा सामान आपको मिलता है रेडमी के Note 9 Pro के साथ 14,000 में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स आपको काफ़ी अच्छे ही दिए गए हैं, कवर भी है, टाइप सी केबल भी आपको मिल जाती है और फास्ट चार्जर भी दिया गया है। चलिए देखते हैं अगर आप 1000 और कम खर्च करते हैं वीवो के Y20 पे तो उसके साथ आपको क्या क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं वीवो के Y20 को, इसमें भी आपको सबसे पहले रखा हुआ मिलता है एक मिनी बॉक्स जिसमें आपको अंदर की तरफ रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल, कार्ड में लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल। इसके बाद मिल जाता है ये कवर जिसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, ज़्यादा बेटर कवर आपको वीवो के साथ दिया गया है। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको मिलती है ये वाइट कलर में डेटा केबल। इसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों नॉर्मल हैं। इससे ज़्यादा अच्छी क्वालिटी की डेटा केबल रेडमी के साथ मिलती है और ये USB to micro USB cable है। इसके साथ आपको टाइप सी केबल नहीं मिलती, इसमें कमी है। आखिर में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर। अब दोस्तों इस मोबाइल में भी आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है और एक 18 वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। अब ये सारा सामान आपको दिया गया है वीवो के Y20 के साथ 13,000 में। देखा जाए तो दोस्तों दोनों मोबाइल्स के अंदर एक टाइप सी केबल का फ़र्क है, जो आपको क्वालिटी भी ज़्यादा अच्छी मिल जाती है डेटा केबल के रेडमी के साथ और दूसरा टाइप सी केबल भी दी गई है। बाकी दोनों में कीमत में भी 1000 का फ़र्क है, तो इस हिसाब से देखा जाए तो दोनों मोबाइल्स अपनी जगह सही हैं। रेडमी की कीमत भी 1000 ज़्यादा है तो उसके साथ आपको डेटा केबल ज़्यादा अच्छी मिल जाती है। चलिए बात कर लेते हैं डिज़ाइन के बारे में। तो दोस्तों दोनों मोबाइल्स का वाइट कलर आपको कुछ इस तरीके से मिलता है। वाइट कलर के साथ साथ आपको वीवो में रेनबो कलर्स के इफेक्ट दिए गए हैं और कुछ इस तरीके से ब्लू शेड मिल जाता है जो काफ़ी अच्छा लगता है। वहीं दूसरी तरफ Note 9 Pro में आपको वाइट कलर के साथ साथ सिल्वर कलर का इफेक्ट दिया गया है जो बहुत ज़्यादा बढ़िया लगता है। अब डिज़ाइन के अंदर तो लुक वाइज दोनों ही बहुत अच्छे हैं, लेकिन वीवो में प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन है, इस पर स्क्रैचेस बहुत ज़्यादा आसानी से आ जाते हैं। रेडमी के Note 9 Pro में आपको ग्लास डिज़ाइन दिया गया है गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ, तो डिज़ाइन की क्वालिटी Note 9 Pro की ज़्यादा अच्छी है वीवो से।
बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में, तो वीवो के Y20 में आपको पीछे की तरफ 3 ही कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है 13 मेगापिक्सल का और बाकी के दो कैमरे हैं 2-2 मेगापिक्सल के। इसका फ्रंट कैमरा है 8 मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको रेट के हिसाब से नॉर्मल ही मिलती है। वहीं दूसरी तरफ Redmi के Note 9 Pro में आपको पीछे की तरफ 4 कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है 48 मेगापिक्सल का, दूसरा 8, तीसरा 5 और चौथा 2 मेगापिक्सल का। इसका फ्रंट कैमरा है 16 मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको Redmi के Note 9 Pro में बहुत अच्छी मिल जाती है। इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया कैमरा दिया गया है Note 9 Pro का ही। अगर आपको कैमरे की वजह से ही मोबाइल लेना है तो Redmi का Note 9 Pro ज़्यादा बढ़िया है कैमरे को लेकर। बाकी आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इन दोनों मोबाइल्स में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लुक वाइज डिज़ाइन दोनों के अच्छे हैं, लेकिन क्वालिटी ज़्यादा बेटर है Note 9 Pro की, तो डिज़ाइन में मुझे Note 9 Pro ज़्यादा पसंद आया। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में, तो वीवो के अंदर आपको 6.5 इंचेस की डिस्प्ले मिलती है, Note 9 Pro में 6.67 इंचेस की, तो हल्का सा और ज़्यादा बड़ा साइज़ आपको मिलता है Note 9 Pro में, लेकिन इतना खास फ़र्क नहीं है। बाकी दोस्तों सबसे बड़ा फ़र्क ये है, वीवो के अंदर आपको IPS HD+ display दी गई है, लेकिन Note 9 Pro में आपको IPS Full HD+ display मिलती है। ये वीवो में कमी है, 13,000 में Full HD+ display नहीं दी गई। बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में, तो Note 9 Pro में आपको होम स्क्रीन पे ही सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। आप राइट साइड पे स्वाइप करेंगे आपको सारी ऐप्स मिल जाती हैं। वहीं दूसरी तरफ वीवो के अंदर आपको ऐप ड्रॉअर दिया गया है, आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। यूज़र इंटरफेस के अंदर मुझे ये दोनों ही मोबाइल्स नॉर्मल ही लगे। बाकी आपकी पसंद की बात है कि अंदर से Features आपको देखने में किसके ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। अब दोस्तों दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। सबसे पहला फ़र्क है डिज़ाइन को लेकर। वीवो के अंदर आपको नॉच वाला डिज़ाइन मिलता है जो काफ़ी कॉमन हो गया, लेकिन Redmi के Note 9 Pro में आपको पंच होल कैमरा दिया गया है, डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है बीच में, तो डिस्प्ले का डिज़ाइन जो है ज़्यादा अच्छा है Redmi के Note 9 Pro का। इसके अंदर आपको ज़्यादा लेटेस्ट डिज़ाइन दिया गया है। इसके अलावा अगर आप एजिस बेजल्स देखेंगे तो वो भी आपको Note 9 Pro की डिस्प्ले में ज़्यादा कम दिए गए हैं। इसके अलावा आखिर में दोस्तों अगर आप कलर्स देखेंगे, क्वालिटी देखेंगे, तो वो भी आपको डिस्प्ले की क्वालिटी ज़्यादा बेटर मिल जाती है Note 9 Pro के अंदर ही। इसके अंदर आपको फुल HD+ display दी गई है, तो डिस्प्ले साइज़ में, डिज़ाइन में और क्वालिटी में तीनों चीज़ों में ज़्यादा बेटर है Redmi का Note 9 Pro। Left side से आप देखेंगे दोनों में सिम की ट्रे दी गई है। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप 2 सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। ये दोनों में खूबी है। लेकिन दोस्तों साइडों से जो बिल्ड क्वालिटी है आपको वो ज़्यादा अच्छी मिलती है Note 9 Pro की। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स और उसी के ठीक नीचे पावर के बटन्स। इन दोनों मोबाइल्स में आपको पावर के बटन के अंदर ही फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है। इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। बैक पैनल पे नहीं मिलता, साइड में मिलता है। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो वीवो के अंदर कुछ नहीं दिया गया, इस तरफ प्लेन डिज़ाइन है। Redmi के अंदर आपको ऊपर की तरफ नॉइस कैंसिलेशन माइक और IR blaster दिया गया है, जिससे आपका MI remote काम करता है। तो टीवी वगैरह आप इस मोबाइल से चला सकते हैं, इसमें ज़्यादा अच्छी खूबी है। अब दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको मिलता है एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन एंड्रॉइड 10। ये चीज़ दोनों में बहुत अच्छी है।
बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में, तो वीवो के Y20 के अंदर आपको बैटरी मिलती है 5000 mAh की और Redmi के Note 9 Pro में आपको बैटरी दी गई है 5020 mAh की। इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी के अंदर दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हैं और दोनों ही मोबाइल्स के साथ आपको फास्ट चार्जर भी दिया गया है, तो ये चीज़ भी दोनों में बहुत ज़्यादा अच्छी है। अब दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको मिलती है 4 GB की रैम, 64 GB की इंटरनल स्टोरेज। इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में, तो वीवो के अंदर आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 460 प्रोसेसर। अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं तो इसके अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी, लेकिन दूसरी तरफ Note 9 Pro के अंदर आपको दिया गया है स्नैपड्रैगन 720G processor. अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं तो इन दोनों मोबाइल्स में आपको ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस देखने को मिलती है Note 9 Pro के अंदर ही। परफॉर्मेंस को लेकर भी Note 9 Pro ज़्यादा अच्छा है वीवो के Y20 से। अब दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं इन दोनों मोबाइल्स में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो देखिए मैटर तो सबसे पहले ये करता है कि आपको वीवो पे ज़्यादा भरोसा है या फिर रेडमी पे। इसके बाद आपकी मेन ज़रूरत की जो चीज़ है वो किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है। तो अगर आपको अच्छी डिस्प्ले चाहिए तो डिस्प्ले की क्वालिटी आपको ज़्यादा अच्छी मिल जाती है Note 9 Pro में, आप Note 9 Pro लीजिएगा। इसके डिस्प्ले का डिज़ाइन भी ज़्यादा लेटेस्ट है, साइज़ भी थोड़ा सा और बड़ा मिल जाता है और इसके अंदर आपको फुल HD+ display दी गई है। डिस्प्ले में Note 9 Pro ज़्यादा अच्छा है, आप अच्छी डिस्प्ले के लिए Note 9 Pro ही खरीदिएगा। और दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा, तो वो भी आपको Note 9 Pro में ज़्यादा अच्छा दिया गया है। अच्छे कैमरे के लिए आप Note 9 Pro खरीदिएगा। इसके अलावा अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन, तो डिज़ाइन की क्वालिटी भी Note 9 Pro की ज़्यादा अच्छी है, आप Note 9 Pro खरीदिएगा अच्छे डिज़ाइन के लिए। और दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का प्रोसेसर, तो वो भी आपको ज़्यादा अच्छा दिया गया है Note 9 Pro के अंदर। आप अच्छे प्रोसेसर के लिए भी Note 9 Pro ही खरीदिएगा। हैवी यूज़ के अंदर इसमें आपको ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी वीवो के कंपेरिजन में। आखिर में दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी, तो बैटरी के अंदर दोनों अच्छे हैं, आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं। ये खूबी आपको दोनों में एक जैसी दी गई है, तो बैटरी के अंदर तो दोनों अच्छे हैं। लेकिन Note 9 Pro में आपको चार खूबियाँ ज़्यादा मिल जाती हैं वीवो से। इसका कैमरा ज़्यादा अच्छा है, दूसरा इसकी डिस्प्ले ज़्यादा अच्छी है, तीसरा इसका डिज़ाइन की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है और चौथा इसके अंदर आपको इंपॉर्टेंट चीज़ प्रोसेसर ज़्यादा अच्छा दिया गया है। तो इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा बेटर है Redmi का Note 9 Pro ही। और दोस्तों कीमत में सिर्फ 1000 का ही फ़र्क है। तो मैं आपसे यही कहूँगा अगर आप 13,000 में वीवो का Y20 लेने की सोच रहे हैं तो सिर्फ 1000 महंगा Note 9 Pro खरीदिएगा। 14,000 में ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा इन दोनों मोबाइल्स में। मुझे भी पर्सनली दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स में Note 9 Pro ही ज़्यादा पसंद आया, ज़्यादा अच्छी खूबियाँ होने की वजह से। आप बताइएगा नीचे कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोज़ आप तक पहुँचते रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पर। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।